नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। AKTU result ना आने से छात्र काफ़ी परेशान हैं। आखिर सेमेस्टर एग्ज़ाम के रिजल्ट में इतनी लापरवाही क्यों हो रही? क्योंकि आज 24 तारीख हो गया और रिजल्ट का अभी तक पता नहीं। एग्ज़ाम फॉर्म भरने की आखिरी तिथि कल तक थी, उसको भी ख़त्म हो चुकी है। साथ ही थर्ड ईयर का रिजल्ट कब तक आएगा? फाइनल ईयर का रिजल्ट पेंडिंग है, थर्ड ईयर का रिजल्ट पेंडिंग है। छात्रों को ये डर है कि सर कहीं बैक लग गया और पता चला कि फिर अगल एक सेमेस्टर इंतज़ार करना होगा। इन्हीं सारी चीज़ों पे बात करने वाला हूँ। साथ ही मैंने कुछ सोचा है AKTU के बारे में रिजल्ट को लेकर, तो उसको लास्ट में बताऊंगा, समझ रहे हो आप। साथ ही एग्ज़ाम के बारे में बात करूंगा कि फाइनल जो डेट शीट है वो कब तक आ जाएगा, यानी कि नया टेंटेटिव डेट शीट आएगा फिर फाइनल। तो एक तरीके से अब जो आने वाला है वो फाइनली समझो वो कब तक आएगा। लेकिन उससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दो, जिससे कि हर छोटी बड़ी अपडेट आप तक टाइम से पहुंच सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आपको देखिए अलग अलग अपडेट लगातार सामने निकल के आ रहा है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं विद्यार्थी जान सकेंगे कैसे जचती हैं कॉपियाँ। जी हाँ, डॉक्टर APJ Abdul Kalam प्राविधिक विश्वविद्यालय AKTU के विद्यार्थी अब यह जान सकेंगे कि उनके लिए पेपर का मॉडरेशन और कॉपियों का डिजिटल मूल्यांकन कैसे होता है। विश्वविद्यालय प्रशासन अपने यहाँ परीक्षा व संबद्धता नियमावली में काफ़ी कुछ बदलाव करने का सोच रही है। आपको बता दूं कि विद्यार्थी और संबद्ध कॉलेज हमारे महत्वपूर्ण अंग हैं, ऐसे में उनके लिए प्रक्रिया आसान करना और पारदर्शी करने का प्रयास है। परीक्षा नियमावली में विद्यार्थियों को काफ़ी राहत और जानकारी मिलेगी। ऑनलाइन कोर्स करने की भी सुविधा विद्यार्थियों को देंगे, जिससे कि छात्रों पर कम दबाव पड़े। हालांकि ये एक अच्छा प्रयास है नए बीसी साहब के द्वारा, पांडे जी हैं। और यहाँ पे देखिए एक और अपडेट है, चार माह बाद भी परिणाम नहीं, अगली परीक्षा पाँच जून से। जी हाँ, यहाँ पे आपको बता दूं डॉक्टर APJ Abdul Kalam प्राविधिक विश्वविद्यालय AKTU में अभी तक पिछले दो सेमेस्टर का परिणाम नहीं आ सका, जबकि परीक्षा हुए चार महीने हो चुके हैं। वहीं विश्वविद्यालय की अगले सेमेस्टर की परीक्षाएं पाँच जून से शुरू होने वाली हैं, जबकि परीक्षा परिणाम तैयार करने वाली एजेंसी का चयन अभी तक नहीं हो सका है। देखिए अब ये थोड़ा सा शॉकिंग अपडेट है कि अभी तक यहाँ पे बताया जा रहा है कि एग्ज़ाम जो रिज़ल्ट जा, जारी करेगी उस एजेंसी का चयन ही नहीं हुआ है कि रिज़ल्ट जारी कौन करेगा। विश्वविद्यालय में परीक्षा विभाग की पटरी से उतरी व्यवस्था संभलती नहीं दिख रही। विश्वविद्यालय प्रशासन की एजेंसी के चयन की प्रक्रिया पूरी नहीं हो पा रही। विश्वविद्यालय ने पिछले दिनों एजेंसी चयन के लिए टेंडर किया था। टेंडर तीन कंपनियों ने डाला था, लेकिन तकनीकी जांच में दो ही कंपनियां बाहर हो गई। ऐसे में अब विश्वविद्यालय दोबारा से टेंडर करेगा और अब फिर से इन प्रक्रिया को पूरा करने में पंद्रह से बीस दिन का वक्त लगेगा। वहीं अभी तक जनवरी और मार्च में हुई सेमेस्टर परीक्षाओं का परिणाम नहीं जारी किया जा सका है। विद्यार्थियों का कहना है कि समय से परिणाम जारी नहीं होगा तो वो अगली परीक्षा की तैयारी किस आधार पर करेंगे। इसके साथ साथ इन सभी बीच विश्वविद्यालय प्रशासन ने पाँच जून से तीसरे व अंतिम वर्ष के परीक्षाओं के आयोजन का तारीख तय कर दिया है। परीक्षा कार्यक्रम की जारी की गई तिथि में ऐसा लग रहा है कि थोड़ा बहुत बदलाव संभव है। हालांकि अब बात करते हैं क्या है, इस आर्टिकल के हिसाब से, जो कि अमर उजाला का आर्टिकल है, और इसमें कहा गया है कि जो आपका मतलब रिज़ल्ट जारी करने वाली एजेंसियां हैं उनका चयन नहीं हो सका है। तो ये बड़ी बैड न्यूज़ है छात्रों के लिए, क्योंकि ऐसा अगर हुआ तो 15-20 दिन का वक्त और लग सकता है रिज़ल्ट में। इसके साथ साथ आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि कॉपियां लगभग चेक की जा चुकी हैं और ये जानकारी कुछ दिन पहले निकल के आई थी, जो कि सही भी है। अब बात करते हैं कि प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के बारे में मैंने बता रखा है कि 27 जून, 27 मई से 2 जून के मध्य में आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा और ये एग्ज़ाम आपके कॉलेज वाले बताएंगे कि कब कराएंगे, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है। तो आप लोग अपने कॉलेज के टच में रहो। साथ ही बता दूं कि आपका एग्ज़ाम का जो टेंटेटिव डेट शीट है वो 28 मई के पहले तक AKTU जारी कर देगा। तो उस डेट शीट को देखकर आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि हाँ भैया एग्ज़ाम किसका, किस कोर्स वालों का कब से चालू है, कब ख़त्म होगा, कौन सा पेपर किस दिन पड़ रहा है, कितने दिन का ओवरऑल गैप है, ये तमाम सारी चीज़ें जो है वो जान सकोगे। समझ गए? तो यही सारी चीज़ें हैं। बाकी का रिज़ल्ट में हो सके तो थोड़ा बहुत डिले देखने को मिल सकता है और पूरा प्रयास होगा AKTU का कि पहले फाइनल ईयर का रिज़ल्ट जारी कर दे, फिर थर्ड ईयर का। ऐसे में फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का रिज़ल्ट जो है अब जुलाई से पहले आने का कोई संभावना नहीं, क्योंकि जिनका एग्ज़ाम जनवरी में हुआ था उनका रिज़ल्ट तो ये टाइम से जारी ही नहीं कर पा रहे हैं। किस आधार पे कह दें कि रिज़ल्ट जिनका मार्च में एग्ज़ाम हुआ है उनका जुलाई तक जारी कर देंगे। चलो, AKTU लापरवाही कर रही है। हालांकि मैं <clears throat> भी कुछ दिन पहले भी बताया था आपसे और अभी भी कह रहा हूँ कि मैं ट्विटर पे आज शाम को ट्वीट करूँगा, शाम को छः बजे। ट्वीट क्या करूँगा इस चीज़ को आप समझो कि AKTU जल्दी से जल्दी रिजल्ट जारी करे, नए बीसी को टार मतलब मेंशन करते हुए और एग्ज़ाम कंट्रोलर को, समझ गए आप लोग कमेंट करके बताना किसको किसको मेंशन कर दूं। तो उसमें मैं ट्वीट करने वाला हूं कि भाई टाइम से एग्ज़ाम का रिजल्ट आए, जिससे कि छात्रों का मतलब समझ रहे हो एक हेडेक ख़त्म हो, और टाइम से अगर रिजल्ट आ सकेगा तो उस हिसाब से वो अपना प्रिपरेशन करेंगे। अदरवाइज़ पता चला लेट रिजल्ट जाचे और इधर बैक लग गया छात्रों का तो बहुत परेशानी होती है ना, और इसमें छात्रों का ही घाटा है। तो मैं चाहूँगा कि लिंक इन डिस्क्रिप्शन आप ट्विटर पे मेरे साथ जुड़ जाओ। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब करके अभी तक नहीं बेल आइकन को प्रेस किया है तो बहुत बड़ी भूल कर रहे हो, देरी कर रहे हो। तुरंत क्लिक करो और बन जाओ इस फैमिली का हिस्सा। ट्विटर पे फॉलो कर लो, रिट्वीट कर देना, शेयर कर देना। AKTU वालों, आपके ही कार्य में, आपके ही हित में मैं कार्य कर रहा हूँ, समझ गए? चलिए मिलेंगे किसी नए में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।